नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life। आज की वीडियो में हम बात करेंगे sushant singh rajput की। sushant singh rajput के निधन को दो साल हो चुके हैं, लेकिन उनके निधन के बाद कई ऐसे राज हैं जो अभी भी खुलने बाकी हैं। जहां आज हम उन राजों की बात करेंगे, लेकिन उसके साथ ये भी बात करेंगे कि तेरह अक्टूबर को एनडीपीएस की तरफ से एक बहुत बड़ा फैसला भी आने वाला है। साथ ही वो ड्रग्स पेडलर जो अभी देश के बाहर है वो कब वापस आएगा, उसे कब पकड़ा जाएगा, क्योंकि अभी वो वहीं पर हाउस, अ, हो-, हाउस अरेस्ट है और अभी उसका यहाँ पर आना बाकी है, क्योंकि वो भी RheaChakrobarty को लेकर बहुत सारे खुलासे कर सकता है। हर कोई जानता है कि जब sushant singh rajput का निधन हुआ था बहुत सारे राज खुलकर आए थे, लेकिन उनके राज के साथ-साथ RheaChakrobarty भी फंसती हुई नजर आई थी और बहुत सारा केस भी उनसे मिलता-जुलता खुलकर सामने आया था। ये केस कहीं ना कहीं ड्रग्स केस बन चुका था। जी हाँ, इस केस में इतने ड्रग्स केस सामने आए या कहें इतने सेलिब्रिटीज फंसते हुए नजर आए, क्योंकि वो इस मामले से जुड़े हुए थे, सुशांत के निधन से जुड़े हुए थे। दो साल पहले जब sushant singh rajput के घर में जब उनका निधन हुआ, उस निधन को सिर्फ एक, एक ऐसा निधन मान लिया गया था जो कि उन्होंने खुद से वो गलत कदम उठाया है। लेकिन sushant singh rajput का परिवार ही था जिसने आवाज उठाई। sushant singh rajput के कई दोस्त थे जिसमें अंकिता लोखंडे भी शामिल थी, जिन्होंने आवाज उठाई कि sushant singh rajput कभी भी खुद ऐसा कदम नहीं उठा सकता। हो सकता है कि एक बहुत बड़ी साजिश उनके निधन को लेकर की गई हो। और जब ये मामला खुला, जब इस मामले में सीबीआई जांच हुई, एनसीबी सामने आई, तब इस केस का एक एक पुख्ता सबूत सामने आ गया, जिसमें सबसे पहले RheaChakrobarty फंसते हुए नजर आई। RheaChakrobarty सुशांत के घर पर ही रहती थी। परिवार ने यह भी दावा किया कि रिया हमें सुशांत से बात नहीं करने देती थी, उसका फोन बंद नजर आता था, उसका फोन जो है स्विच ऑफ नजर आता था, जब हम फोन करते थे कभी उससे बात ही नहीं कर पाते थे। यानी कि सुशांत को हमसे दूर रखने की कोशिश की गई। सुशांत के निधन के कुछ दिन पहले ही रिया वो घर छोड़कर गई थी। सुशांत की एक रिकॉर्डिंग भी सामने आई, रिकॉर्डिंग थी जिसमें रिया के पिता, रिया के भाई शोभिक चक्रवर्ती वहां पर मौजूद थे, रिया के साथ कुछ फाइनेंशियली इश्यूज पर बात कर रहे थे, सुशांत के जो अकाउंट पे पैसे आते हैं उनकी बात कर रहे थे। यानी कि यहाँ रिया जो है वो सुशांत के, अ, अकाउंट पर, सुशांत के पैसों पर भी अपना जो है दबदबा बना रही थी, अपने कंट्रोल में उनके वो पैसे कर रही थी। साथ ही आपको बता दें कि sushant singh rajput के इस केस में कई ऐसे सबूत भी आए, कई ऐसी चीज भी आए जहां उनके जो कुक हैं वो फंसता हुआ नजर आया, उनके घर उनके स्टाफ फंसता हुआ नजर आया, उनका फ्रेंड सिद्धांत जो, अ, हिरासत में था वो फंसता हुआ नजर आया।
तो यहाँ पर बहुत लोग फंसते हुए नजर आए, बहुत लोगों पर सीबीआई की जांच रही, सीबीआई का शिकंजा रहा, लेकिन वो केस अभी भी पूरी तरीके से नहीं खुला। दो साल हो गए। सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं जो लगातार इस केस पर अपनी आवाज उठा रहे हैं, जो लगातार justice for SSR, justice for Sushant Singh Rajput कहकर इस केस को उठाने की कोशिश कर रहे हैं और इस केस की फाइल क्लोज ना हो वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। Twitter पर रोज एक ट्रेंडिंग हैशटैग सामने आता है और हमने अपनी वीडियोस, अपने प्रोग्राम में आप तक वो बात पहुंचाई कि वो कौन से हैशटैग्स हैं जो लगातार सुशांत को जस्टिस दिलाने की कोशिश करते हैं। Twitter पर हर वक्त सुशांत सिंह राजपूत के फैंस की तरफ से ये हैशटैग्स आते हैं कि सुशांत को जस्टिस मिले, सुशांत को न्याय मिले। हर रोज हर फिल्म को लेकर आपको बता दें, सुशांत सिंह राजपूत ने कई हिट फिल्में दी हैं, कई ऐसी फिल्में दी हैं जहां सुशांत पहचान में आए, जहां सुशांत को पहचाना जा सके, सुशांत की एक अलग पहचान बनी। बिहार से आए थे सुशांत, एक ऐसा इंसान जिसे कोई नहीं जानता, एक ऐसा एक स्टूडेंट जिसने दिल्ली आके पढ़ाई की, एक ऐसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की, इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, पढ़ाई ड्रॉप आउट करके, अपना बैचलर ड्रॉप आउट करके वो मुंबई पहुंचा। मुंबई जाकर उसने एक्टिंग की सोची, सीरियल में काम मिला, पवित्र रिश्ता में नौ साल, कई साल वहां बिताए, उस सीरियल से अपनी पहचान बनाई और उसके बाद सीधा पहुंचे फिल्म इंडस्ट्री में, फिल्म में काम किया और काम करके आज वो कहाँ पहुंच गए थे वो आप सब जानते हैं। दो साल पहले तक सुशांत की एक अलग पहचान बन चुकी थी, कोई एक्ट्रेस ऐसी नहीं बची जिसके साथ उन्होंने फिल्म की हो। काफ़ी सारी एक्ट्रेस, आखिरी फिल्म उन्होंने दिल बेचारा की, जो कि उनके निधन के बाद जो है चली है। उसके बाद जो है सुशांत को कितना मिस किया जाता है वो हर कोई जानते हैं, लगातार उन्हें ट्रिब्यूट दिया जाता है। अभी हाल ही में एक रियलिटी शो हुआ था जहां पर सुशांत सिंह राजपूत के साथ वहां पर उनका जो ट्रिब्यूट दिया गया था, वहां पर जो उनकी सीरियल की जो पवित्र रिश्ता में जो सुशांत की मां बनी थी, जो आई बनी थी, वो वहां मौजूद थी। उनके साथ अर्चना लोखंड, अर्चना जो थी, अंकिता लोखंडे, यानी कि वो वहां पर पहुंची थी और वहां पर जो है जब सुशांत को ट्रिब्यूट दिया गया तो वहां पर वो रोते हुए नजर आए, उनकी आंखों में आंसू दिखे, जिससे समझ आता है कि अभी भी कोई सुशांत को नहीं भुला पाया है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज सुशांत को अभी तक न्याय नहीं मिला है, जो कि सबसे ज्यादा गलत है। एक न्याय मिलना, क्योंकि न्याय की मांग सुशांत के फैंस कर रहे हैं। और आपको बता दें कि न्याय दिलाते दिलाते कई ऐसे फैंस हैं जो अपनी जान भी गंवा चुके हैं, कई ऐसे कदम भी उठा चुके हैं सुशांत को लेकर। सुशांत सिंह राजपूत ने अपने फैंस को जो प्यार दिया है, क्योंकि हमने देखा है कि सुशांत सिंह राजपूत जिस वक्त जब यहाँ थे, जब मौजूद थे हर किसी के बीच में, तो उन्होंने पूरी कोशिश की है कि यहाँ पर जो है किसी तरीके से सुशांत होश में आए, किसी तरीके से सुशांत जो है उनको न्याय मिले। हमेशा से सुशांत ने जितने लोग हैं, जितने फैंस हैं, पूरी कोशिश की कि उन उन पर प्यार दिया जाए और अब उनके जाने के बाद हर कोई वो प्यार दिखा रहा है उनको न्याय की मांग करके, उनके लिए न्याय की मांग करके। sushant singh rajput के निधन के बाद इस वक्त क्या 13 अक्टूबर को बड़ा फैसला होने वाला है? क्या वो ड्रग्स सप्लायर, ड्रग्स पेडलर वापस आएगा, भारत आएगा? क्या उसको वो कई खुलासे RheaChakrobarty को लेकर करना जा रहा है? आपको बता दें, रिया का फोन चेक हुआ था, सुशांत के फोन से रिया के साथ की चैट निकली थी, बहुत सारी चीजें जहां RheaChakrobarty किसी ड्रग्स पेडलर के साथ जुड़ी हुई थी और हो सकता है कि ये वही ड्रग्स पेडलर हो जिसने यहाँ पर रिया के कहने पर ड्रग्स लेकर गया और वहां पर ड्रग्स प्रोवाइड किए और उसमें सुशांत भी फंसते हुए दिखाई दिए। sushant singh rajput का एक वीडियो सामने आ रहा है जहां पर कई बार देखा गया कि सुशांत के घर पर पार्टीज हुआ करती थी, लेट नाइट पार्टीज हुआ करती थी जिसमें रिया मौजूद थी, सुशांत मौजूद थे, स्मोकिंग करते नजर आए, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर जो है वो लेते हुए नजर आए हैं। तो sushant singh rajput के इस केस में देखने को मिला है कि ये केस काफ़ी ज़्यादा जो है ड्रग्स से जुड़ा हुआ था। इसी के साथ सुशांत के इस केस में नेपोटिज्म का भी एक दौर चला था जहां बॉलीवुड का नेपोटिज्म सामने निकल कर आया था। क्या क्या चीज़ें रही बॉलीवुड से, क्या क्या सेलिब्रिटीज़ हैं जो स्टार किड्स को हमेशा प्रमोट करते हैं, बाहर से आए एक लड़के को एक जेलसी के नाम पर उसको किस तरह से इस इस केस में फंसाकर उसको क्या आज निधन उसका हो चुका है, यहाँ पर उसकी जान ले ली गई, कहीं ना कहीं एक डिप्रेशन का चक्कर भी बताया गया। लेकिन कहीं ना कहीं बॉलीवुड के और भी बहुत ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जो इस केस से जुड़े हुए हैं। फिलहाल 13 अक्टूबर का इंतजार है, 13 अक्टूबर को ऐसा क्या निर्णय लिया जा सकता है सुशांत को लेकर, उसका इंतजार रहेगा। लगातार अपडेट्स आप तक पहुंचाते रहेंगे, उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें next9life.